Hello friends, welcome to Step Learning YouTube channel. आज आपके लिए बहुत ही खुशी की बात है क्योंकि आज जो है Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur के द्वारा जो है बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में जो क्या किया गया है, नंबर ऑफ पोस्ट निकाली गई हैं। टोटल 290 जो पोस्ट हैं वो क्या की गई हैं, वेरियस डिपार्टमेंट में हमीरपुर बोर्ड द्वारा जो है निकाली गई हैं। तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और अगर हम लोग देखें तो एडवर्टाइजमेंट नंबर जो दिया गया है इसके अंडर 19 तारीख नवंबर 2020 को क्या किया गया है, ये जो है ये पोस्ट निकाली गई है। और इसमें जो है आप इसके लिए जो है पोस्ट के लिए जो इसकी जो हमीरपुर सिलेक्शन बोर्ड की जो वेबसाइट है उससे आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और इसमें जो है ऑफलाइन कोई भी जो है एप्लीकेशन नहीं फिल की जा सकती, इसमें कोई भी नहीं दिया गया है कि आप ऑफलाइन एप्लीकेशन जो है फिल कर सकते हो। ये जो फॉर्म है ऑनलाइन ही जो है फिल होगा। और ये जो इसकी जो है online date for submission of online recruitment application from 21 नवंबर 2020, 21 नवंबर 2020 को ये क्या जे ये क्या होगा, ये जो फॉर्म भरना स्टार्ट होंगे। और इसकी जो क्लोजिंग डेट है सबमिशन करने के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की, तो वो किस कितनी रखी गई है, 20 दिसंबर 2020 जो है इसको रखा गया है। और अगर हम लोग नेक्स्ट जो हम लोग बात करते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट के अंदर जो है कौन-कौन सी पोस्ट निकली है उसके बारे में हम लोग जो हैं बात करेंगे। सबसे पहले जो पोस्ट निकली है इंफॉर्मेशन एंड पब्लिक रिलेशन के अंडर जो है वो एक पोस्ट निकली है जनरल यूआर के लिए। और इसमें जो दिया गया है कि अगर, अगर आपने 2018 में पोस्ट कोड 658 के अंडर अगर जो एडवर्टाइजमेंट है 34/1/2018 के लिए जो अप्लाई किया था तो आपको इसके लिए जो है फिर से अप्लाई करने के लिए ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो हम लोग हैं बात करते हैं इंफॉर्मेशन एंड पब्लिक रिलेशन, इसमें जो आर्टिस्ट की फॉर्म जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जो पोस्ट निकली है उसमें जो है टोटल 6 पोस्ट निकली हैं। और इसमें भी जो बताया गया है कि चौंतीस एक हाइफन दो हज़ार अठारह पोस्ट कोड 660 के अंडर अगर आपने इस पोस्ट के लिए अप्लाई किया था तो आपको इसके लिए फिर से अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो आता है Atal Bihari Vajpayee institute of the mountaineering and allied sports, तो इसके लिए जो किया गया है सुपरवाइज़र की पोस्ट निकली है, एक पोस्ट निकली है। और इसमें एडवर्टाइजमेंट नंबर चौंतीस एक दो हज़ार अठारह पोस्ट कोड 667 के अंडर अगर आपने इस पोस्ट को फिल किया है तो आपको इसके लिए क्या है, अप्लाई करने की फिर से ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो हम लोग देखते हैं Atal Bihari Vajpayee institute mountaineering and allied sports, तो इसमें जो है ट्रैकिंग गाइड की जो है पोस्ट निकली है वो एक पोस्ट निकली है। और इसमें भी अगर आपने 2018 एडवर्टाइजमेंट नंबर चौंतीस एक पोस्ट कोड 669 के अंडर अगर आपने अप्लाई किया है तो आपको इसके लिए फिर से अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो आता है इंडस्ट्रीज़ माइनिंग इंस्पेक्टर की जो है एक पोस्ट निकली है और अगर आपने चौंतीस एक दो हज़ार अठारह में जो है इसके लिए अप्लाई किया है तो आपको इसके लिए पोस्ट कोड, इसका जो पोस्ट कोड था six seven eight, six seven six जो था वो 2018 में था, तो अभी इसका कितना है 863। तो अगर आपने इसके लिए 2018 में अप्लाई किया था इस पोस्ट कोड के लिए तो आपको अब फिर से अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो आता है आयुर्वेदा लेबोरेटरी टेक्नीशियन जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस पे रखे जाएंगे, तो उसकी जो है कितनी पोस्ट निकली है, 4 पोस्ट निकली हैं। और अगर आपने इसके लिए जो पोस्ट कोड है six eight six, six hundred eighty six के लिए 2018 में अगर आपने अप्लाई किया था तो अभी आपको उसके लिए इसके इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो आता है information and public relation publicity assistant grade second, ये भी क्या है कॉन्टैक्ट बेस पर रखे जाएंगे, ठीक है। तो इसमें जो टोटल है 8 पोस्ट निकली हैं। और अगर आपने इसके इस पोस्ट के लिए जो इसका पोस्ट कोड था 705, अगर 2018 में आपने इसके लिए अप्लाई किया है तो आपको इसके लिए अभी अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो आता है वीमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, ठीक है, तो स्टैटिकल्स असिस्टेंट जो है जिनको कॉन्टैक्ट बेस पे रखा जाएगा तो उनकी जो है टोटल 6 पोस्ट निकली हैं। अगर आपने 2018 में पोस्ट कोड 706 के लिए अप्लाई किया था तो आपको अभी जो है इसके लिए अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। और इसमें एडवर्टाइजमेंट जो है नंबर कितना है चौंतीस दो दो हज़ार अठारह जो है इसका क्या है एडवर्टाइजमेंट, एडवर्टाइजमेंट नंबर है। नेक्स्ट जो हम लोग बात करते हैं H B council for science technology and environment senior scientific technical assistant contract base पे जो है 5 पोस्ट निकाली गई हैं। तो और इसके लिए अगर आपने 2018 में पोस्ट कोड 710 के लिए अप्लाई किया था तो अभी आपको जो है इसके लिए अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो आता है HP council for science technology and environment data entry operator जो है कॉन्टैक्ट बेस पे रखे जाएंगे। तो इनकी इसकी जो है एक पोस्ट निकली है जनरल यूआर के लिए। अगर आपने पोस्ट कोड 711 के अंडर इसके लिए अप्लाई किया था 2018 में, तो आपको अभी जो है इसके लिए अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो आता है हिमुंडा इलेक्ट्रीशियन टेक्नीशियन जो है इसके लिए जो है इनके लिए भी एक पोस्ट निकली है और इसके लिए जो पोस्ट कोड रहा था 2018 में 716 रहा था। अगर आपने 716 पोस्ट कोड के अकॉर्डिंग जो है इसके अकॉर्डिंग जो है इसको अप्लाई किया था तो अभी आपको अभी जो है ये आपको अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो है 716 ये 2018 का पोस्ट कोड है और ये जो है 869 ये क्या है कि अभी का जो प्रेजेंट का जो पोस्ट कोड जो अभी एडवर्टाइजमेंट निकली है उसका पोस्ट कोड है 869 हम हिमुंडा इलेक्ट्रिशियंस के लिए। नेक्स्ट जो आता है वेरियस डिपार्टमेंट जो है, बहुत सारे डिपार्टमेंट में अलग अलग जो है स्टेनोटाइपिस्ट की जो है पोस्ट निकली हैं। तो technician education vocational and industries trainee HP एक पोस्ट निकली है। हॉर्टिकल्चर में जो है पांच पोस्ट निकली है पोस्ट निकली है। जनरल इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन लिमिटेड में एक पोस्ट निकली है। एनिमल हस्बेंड्री में जो है ये दो पोस्ट निकली है। Home guards and civil defence में दो पोस्ट निकली हैं। तो अगर हम लोग इसमें टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो इसमें टोटल जो है ग्यारह पोस्ट निकाली गई हैं स्टेनोटाइपिस्ट की वेरियस डिपार्टमेंट में। नेक्स्ट जो आता है एचपी जर्नल और इसमें जो है पोस्ट कोड सात सौ सतारह के अंडर अगर आपने 2018 में अप्लाई किया था तो अभी आपको अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो आता है HP general industries corporation limited assistant chemist की जो है पोस्ट निकली गई है निकाली गई है। तो इसमें जो एक पोस्ट है, अगर हम लोग 2018 के पोस्ट कोड की बात करें तो 718 जो था पोस्ट कोड 2018 में, अगर इसके अंडर अगर आपने अप्लाई किया था इस पोस्ट के लिए तो आपको फिर से अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो आता है हिमफीड के जो है हम लोग हिमफेड की बात करते हैं तो इसमें जो है स्टोर कीपर की जो है पोस्ट निकाली गई है कॉन्ट्रैक्ट बेस पे टोटल जो है सात पोस्टें निकाली गई हैं। अगर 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 हम लोग 2018 के पोस्ट कोड की बात करें तो 720 पोस्ट का जो था पोस्ट कोड रहा था, उसके लिए अगर आपने अप्लाई किया था तो अभी आपको अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो आता है Home guards and civil defence के लिए जो है ये क्या है कॉन्ट्रैक्ट बेस पे जो है हवलदार इंस्ट्रक्टर एंड क्वार्टर मास्टर हवलदार जो हवेल हवेलीदार सॉरी हवेलीदार इंस्ट्रक्टर, तो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे जो है इनकी जो है ये पोस्ट निकाली गई हैं। टोटल आठ पोस्ट निकाली गई हैं। अगर अगर हम 2018 की बात करते हैं तो 2018 में जो है 722 जिसका पोस्ट कोड रहा था पोस्ट का, अगर आपने उसके लिए अप्लाई किया है तो अभी आपको उसके लिए अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो आता है printing and stationery copy holder जो है कॉन्टैक्ट बेस पे रखे जाएंगे, तो इसकी जो है एक पोस्ट निकली है और इसमें जो है आप इसके लिए जो 2019 में एडवर्टाइजमेंट नंबर पैंतीस एक दो हज़ार उन्नीस और डेट जो रही थी एक मार्च 2019 में अगर पोस्ट कोड सात सौ तैंतीस के लिए अगर आपने अप्लाई किया था तो अभी आपको इसके लिए अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो आता है लेबोरेटरी असिस्टेंट जो आता है, इसमें जो है टोटल एक पोस्ट निकली है और अगर आपने एडवर्टाइजमेंट नंबर पैंतीस एक दो हज़ार उन्नीस एक मार्च दो हज़ार उन्नीस पोस्ट कोड सात सौ इकतालीस के अंडर अप्लाई किया था तो आपको अभी इसके लिए अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो आता है HP general industries and corporation limited, तो इसमें जो इलेक्ट्रीशियन है उसकी जो है एक पोस्ट निकाली गई है। अगर हम लोग बात करें 2019 एडवर्टाइजमेंट पैंतीस एक के under post code seven four four, post code कितना है सेवन फोर फोर, अगर आपने फिल किया था तो अभी आपको इसके लिए फिर से फिल करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो आता है Himachal road transport corporation petrol pump attendant के लिए जो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे क्या किया गया है, तीन पोस्ट निकाली गई हैं। और Himachal road transport corporation store keeper के लिए जो है सात पोस्ट निकाली गई हैं। नेक्स्ट जो आता है Himachal road transport corporation superintendent grade second के लिए जो है एक पोस्ट निकाली गई है। Printing and stationery press depository के लिए जो है दो पोस्ट निकाली गई हैं। जल शक्ति विभाग में जूनियर इंजीनियर इंजीनियर मैकेनिकल, किसके लिए जल शक्ति विभाग में जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल के लिए जो है पंद्रह पोस्ट निकाली हैं। ये बहुत ही ज़्यादा पोस्ट निकाली गई हैं जूनियर इंजीनियर के लिए जो मैकेनिकल से हैं। नेक्स्ट जो आता है जल शक्ति विभाग जूनियर इंजीनियर सिविल, सिविल के लिए जो कितनी है चौबीस पोस्ट निकाली गई हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छी पोस्ट जो है अभी क्या किया गया है इंजीनियरिंग के लिए निकाली गई है, जिसमें कि आपने देखा कि जो है।
मैकेनिकल के लिए भी और सिविल के लिए भी क्या किया गया है, अच्छी पोस्ट निकाली गई हैं। नेक्स्ट जो आता है आयुर्वेदिया, आयुर्वेदा में लाइब्रेरियन की जो है वो एक पोस्ट निकाली गई है। इकोनॉमिक एंड स्टैटिकल्स में इन्वेस्टिगेटर की जो है दो पोस्ट निकाली गई हैं। ये जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस पे रखे जाएंगे। और ये जो है आगे आता है HP civil supply supplies corporation senior assistant की जो है चार पोस्ट निकाली गई हैं। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट JOA की जो है इसमें 73 पोस्ट निकाली गई हैं। इसमें जो है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की जो है कितनी पोस्ट निकाली गई है, 73 पोस्ट निकाली गई हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छी जो पोस्ट अभी जो है इसमें निकाली गई हैं। आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आपको जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की तैयारी करनी है तो आपको हमारे चैनल पे इसके जो है वीडियोस मिल जाएंगे, जिससे कि आप बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हो। डीसी ऑफिस चंबा, इसमें जो है 19 पोस्ट निकाली गई है क्लर्क की। जो है कितनी पोस्ट निकाली गई है क्लर्क की, 19 पोस्ट निकाली गई है डीसी ऑफिस चंबा में। Planning statistical assistant contract base पे जो है 3 पोस्ट निकाली गई है। HP state civil supplies corporation limited steno की जो है 4 पोस्ट निकाली गई हैं। हिमाचल रोड ट्रांसपोर्ट, ठीक है, तो इसमें जो है 31 पोस्टें निकाली गई हैं। नेक्स्ट जो आता है हिमाचल रोड ट्रांसपोर्ट स्टेनोटाइपिस्ट, इसकी जो है 8 पोस्ट निकाली गई हैं। हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर की जो है 28 जो है स्टाफ नर्स कॉन्टैक्ट बेस पे जो है स्टाफ नर्स की जो पोस्ट निकाली गई हैं, तो आप इसके लिए जो अप्लाई कर सकते हो। अभी जो है इसके लिए जो है मिनिमम एसेंशियल एरिया जो है दे रखा है और इसमें जो है एज 18 से 45 साल के बीच में होनी चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो ये जो है आगे ये जो है क्वालिफिकेशन के बारे में बताया गया है। आपको ये जो पीडीएफ है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, जिससे कि आप इजीली देख सकते हो। जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो उस पोस्ट के लिए आप क्या कर सकते हो, इसको वहाँ से डाउनलोड करके चेक कर सकते हो। अब बाकी ये जो बताया गया है कि इसमें जो 15 मार्क्स दिए जाते हैं वो कैसे कैसे आपको दिए जाएंगे, तो ये इसमें ये बताया गया है, ये आप देख सकते हो। और अगर हम लोग फीस की बात करें तो इसमें जो फीस थी general category E W S ex service ex serviceman of HP from a defence services on their own request before completion of normal tenure, उनकी फ़ीस कितनी है, 360 है। अगर हम general I R D P physical handicap, ठीक है, board and freedom fighter board of the ex serviceman of HP, उनके लिए 120 है। S C S T के लिए जो कितनी फ़ीस रखी है, 120 रखी गई है। बट अगर हम लोग बात करें फीमेल कैंडिडेट के लिए, ex serviceman of HP, ex serviceman who is relieved from the defence services after completion of normal tenure, blind, visually impaired of the HP, उनके लिए कोई भी फीस नहीं रखी गई है। यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट के लिए कोई फीस नहीं है। और ये जो फीस होगी ये सिर्फ ऑनलाइन पेमेंट से ही होगी, ऑनलाइन ही आप इसको क्या कर सकते हो, इसके लिए जो अप्लाई कर सकते हो। आप इसके लिए ऑफलाइन जो है चलान से आप फीस नहीं दे सकते, इसके लिए आपको सिर्फ ऑनलाइन ही अप्लाई करना होगा। तो इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म के अंडर जो है ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेप बताए गए हैं। आप जो है डिस्क्रिप्शन से पीडीएफ को डाउनलोड करके आप इसको देख सकते हो। सो गाइज आई होप कि आपको मेरी ये जो वीडियो है अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि इसी तरह जो एग्ज़ाम है उनकी जो, जो आपको नोटिफिकेशन है वो आपको मिलती रहे। और हमारे चैनल पे जूनियर ऑफिस असिस्टेंट और बहुत ही जल्द हम लोग पुलिस जो कि जो पोस्ट निकलने वाली है कांस्टेबल की, उसके लिए जो है हम लोग अपना video courses, free video courses start करने वाले हैं। So guys thank you for watching this video.